ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है good luck tips में। दर्शकों, ब्रेक से पहले हमने 6 राशियों की बात की थी। चलिए अभी के लिए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं तुला, वृश्चिक और धनु राशि वाले सभी जातकों के बारे में।
तुला राशि की बात करते हैं। तुला राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज अपना जो फोकस है, अपनी जो कंसंट्रेशन है, वो अपने काम पर, अपनी जिम्मेदारियों पर बनाए रखिएगा। यदि आप फोकस करते हैं तो निश्चित तौर पर सारे काम समय पर बनते हुए नजर आएंगे। अपने आप पर विश्वास रखकर जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन ढूंढने का प्रयास कीजिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए गौ माता को पालक खिलाइएगा। अगली जो राशि है वह वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस को बनाए रखिएगा। अपने आप पर, अपनी कौशल पर, अपनी एबिलिटी के ऊपर भरोसा रखिएगा। किसी के साथ अगर मिलकर कोई पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं तो लाभ होगा। बस ध्यान ये रखना है कि आज का काम आज करना है, कल पर नहीं टालना है। आज के दिन की सफलता के लिए जिन लोगों के पास माँ है उनके चरण छूकर दिन की शुरुआत कर लीजिएगा। सौभाग्यशाली हैं यदि आपके पास में माता है, पिता है, तो बड़े सौभाग्यशाली हैं आप, तो उनके चरण छू लीजिएगा। अगली जो राशि वो धनु राशि। धनु राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आप हर तरह की चिंता छोड़िए, पुरानी बातों को भूल जाइए, भविष्य के ऊपर नज़र रखते हुए आज मिलने वाले जो अवसर हैं उनके ऊपर ध्यान दीजिएगा। यदि चाहते हैं कि आज का दिन सफल रहे तो कोई ज़रूरतमंद हो, जो भी उसकी ज़रूरत हो, उसकी आवश्यकता, जो भी उसकी आवश्यकता हो, उसके अनुसार उसको दान कर दीजिए। दिन अच्छा गुजरेगा।
पंडित जी, अंतिम 3 राशियों की तरफ बढ़ने से पहले एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, गोपाल जी हैं सुजानगढ़ से। पंडित जी, इनकी जन्म की तारीख है 12/2/1966 और जन्म का समय है रात का 11:45 का। गोपाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। अपना सवाल पूछिए।
हेलो गुरुजी प्रणाम।
जय श्री कृष्णा।
हाँ गुरुजी, एक तो मेरा क्या कि खुद का व्यापार है वो फेल हो जाता है।
हम्म
अभी 4 महीने पहले व्यापार बंद हो गया
हम्म
और एक घर का मकान बनाने की इच्छा है, वो नहीं बन रहा है।
हम्म। देखिए गोपाल जी, आपकी जन्म kundli के अंदर वृश्चिक राशि आपकी जन्म से अनुराधा नक्षत्र में जन्म हुआ है। आपके नौकरी के घर का जो स्वामी है चंद्रमा, वो धन भवन के घर पे नीच का होके बैठा है। काल सर्प दोष और बना हुआ है। सर्प दोष का होना, चंद्रमा का नीच का होना, सूर्य शनि का साथ होना, पितृदोष का होना और मंगल शनि की युति होना, इतने सारे अशुभ योगों के कारण आपके जीवन में लगातार आपको असफलताओं का सामना करना पड़ रहा है। शनि मंगल जहां साथ हो जाते हैं, शारीरिक, आर्थिक, मानसिक, दाम्पत्य जीवन कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम खड़ी कर देते हैं। योग्य आचार्य के निर्देशन में खेजड़ी के पेड़ के दंड के समक्ष या खेजड़ी के पेड़ के नीचे मंगल शनि की शांति करवाइए। पितरों के नाम की शांति करवाइए, पितृदोष की शांति करवाइए। पानी के मटके के पास में पितरों के नाम का शुद्ध देशी घी का दीपक जलाइए। छोटे छोटे चंद्रमा बच्चों को पहनाने वाले खरीद लाइए। हर सोमवार को एक एक चंद्रमा शंकर भगवान के मंदिर में जाके शिवलिंग पे चढ़ाइए सोमवार के दिन। निश्चित तौर पे सरल से जो उपाय हैं इनको आप करिए। और पन्ना रत्न धारण कर लीजिए, सीधे हाथ में पन्ना रत्न धारण कर लीजिए, 5.25 रत्ती, 3.25 रत्ती का सोने में, और संकल्प ले लीजिए आज से ही गौ सेवा प्रारंभ कर देंगे, आपके जीवन में फाइनेंशियल क्राइसिस कभी नहीं आएंगे।
पंडित जी के लिए एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, भीलवाड़ा से रवि जी हैं। इनकी जन्म की तारीख है 6/3/1991 और उनके जन्म का समय है रात का 1:35 का। पंडित जी 5 की तो रात है और 6 की सुबह है। रवि जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में, अपना सवाल पूछिए।
सर मुझे अपनी जॉब के बारे में जानना है एंड शादी वादी की पूछनी थी, कब तक होगी?
शादी का तो बता देंगे, अब वादी का क्या बताएं भैया, बताओ दोस्त। शादी वादी तो शादी का मैं बता दूंगा, वादी का तो मेरे पास में कोई आंसर नहीं होगा। <laughs> ऐसा है बेटा, आपकी जन्म kundli बहुत अच्छी है, मांगलिक हो आप, और गुरु उच्च का होके बैठा है भाग्य स्थान पे, लक हाउस के अंदर। एंड कमिंग पीरियड जो है आपका, इसी वर्ष में आपके विवाह का योग बनता है। सन 2017 के अंत तक में आपका विवाह का योग बनता है। मेरे हिसाब से अगस्त अक्टूबर के बीच में तय हो जाएगी, इस साल के अंत में आपका विवाह हो जाएगा। सरकारी नौकरी की जगह प्राइवेट सेक्टर के अंदर <clears throat> जो है वो आप ज़्यादा सक्सेस होंगे। 7.5 साल की जो शनि की 7.5 है वो आपकी अभी 26 जनवरी को ख़त्म हुई है। 2017 जो है वो आपके जीवन का टर्निंग ईयर साबित हो सकता है और जीवन में काफ़ी तरक्की आप कर सकते हैं। कालसर्प दोष है, सर्प दोष की पूजा करवाना मत भूलिए। एक बार उज्जैन या नासिक चले जाइए, वहाँ जाके सर्प दोष की पूजा करवा लीजिए। बाकी आपकी जन्म kundli बहुत अच्छी है और अपने जन्म स्थान से बाहर निकल कर काम करिए, you will be more success, आपको ज़्यादा सफलता मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
तो चलिए दर्शकों अभी के लिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अंतिम 3 राशियों के बारे में, जो कि मकर, कुंभ और मीन राशि।
मकर राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, कार्य क्षेत्र में आज कुछ बदलाव हो रहे हैं जो कि आपके अच्छे के लिए, आपके भले के लिए है। उन बदलाव से, उन चेंजेस से परेशान मत होइएगा। काम से संबंधित कुछ नया सीखने का प्रयास कीजिएगा। आज के दिन को यदि सफल बनाना चाहते हैं तो पीपल के वृक्ष में जल का अर्घ प्रदान कीजिएगा। माँ लक्ष्मी का, भगवान विष्णु का आशीर्वाद बना रहेगा। कुंभ राशि की अगर हम बात करें, जो हमारे दर्शक हैं, आज का दिन जो है वो नॉर्मल रहने वाला है।
आपके मन में आज तनाव रह सकता है, परेशानियां रह सकती हैं, कुछ बातें ऐसी होंगी जिसके कारण आप स्ट्रेस में आ सकते हैं, तो दूसरों की बातों में आने से बचिएगा। आपका जो मन कहता है उसकी बात को सुनिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए कौवे को खीर खिलाइएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अगली जो राशि है मीन राशि। मीन राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज अपने अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी मत होने दीजिएगा। अपने से बड़ों की सलाह लीजिएगा, गुरुजनों की सलाह लीजिएगा, माता पिता की सलाह लीजिएगा यदि आप कोई डिसीजन लेने चाह रहे हैं तो। धन लाभ के अवसर मिलेंगे और किसी भी एक्सपर्ट से सलाह करके जो आपकी एनर्जी है उसे पॉजिटिव डायरेक्शन में लगाएंगे तो you will get much more favourable results. कार्यक्षेत्र में किसी बात के कारण आपके मन में कुछ परेशानी उत्पन्न हो सकती, तो ज़्यादा दिल पे मत लगाना, खुश रहो। आज के दिन की सफलता के लिए किसी की आलोचना नहीं करने के संकल्प के साथ दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
तो दर्शकों, अब तक हमने बात की आज के दैनिक राशिफल की। चलिए अभी के लिए आगे बढ़ते हैं और अब पंडित जी से जान लेते हैं कि आज का गुड लक टिप क्या कुछ खास लेकर आया है आप सभी के लिए।
दोस्तों, आज माघ मास की पूर्णिमा तिथि है, तो माघी पूर्णिमा का उत्सव आज के दिन ही मनाया जाएगा। सत्यनारायण की पूजा आज के दिन ही की जाएगी। पूर्णिमा का व्रत आज के दिन ही किया जाएगा। ब्रह्मवैवर्तपुराण में उल्लेख है कि माघी पूर्णिमा पर भगवान विष्णु जो है वो गंगा जल में निवास करते हैं। तो ऐसे पावन समय में गंगा जल का स्पर्श मात्र भी, उसको छू लेना मात्र भी स्वर्ग की प्राप्ति करा देता है। इसी प्रकार पुराणों में मान्यता है कि भगवान विष्णु व्रत, उपवास और दान से उतने प्रसन्न नहीं होते जितने अधिक प्रसन्न वो माघ मास की पूर्णिमा के दिन स्नान करने से, व्रत करने से प्रसन्न होते हैं। माघ मास की पूर्णिमा के दिन किए गए यज्ञ, तप और दान का विशेष महत्व होता है। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा का विधान है, भगवान सत्यनारायण की पूजा का विधान है। भोजन, वस्त्र, गुड़, कपास, घी, लड्डू, फल, अन्न इत्यादि का दान करना पुण्यदायक माना जाता है। कहते हैं कि आज के दिन किया गया महास्नान समस्त रोगों को शांत करने वाला है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेव। भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों का ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, भगवान विष्णु के मंत्र का जाप करते हुए स्नान कीजिए, दान कीजिए, पूरे दिन को व्यतीत कर दीजिए।
आज के दिन जो भगवान विष्णु का ध्यान करता है, स्नान करता है, दान करता है, भगवान विष्णु की असीम कृपा बनी रहती है, सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती, धन संतान की प्राप्ति होती है। आज के दिन ही भगवान नारायण क्षीर सागर में विराजित होते हैं और गंगा जी क्षीर सागर का ही तो रूप है। माघ पूर्णिमा में स्नान करने से सूर्य और चंद्रमा से युक्त जो दोष होते हैं उनसे मुक्ति प्राप्त होती है। अपने निवास स्थान पर ही माघ स्नान का पुण्य लेना चाहते हैं तो तीर्थराज प्रयाग का स्मरण करें, जल में सभी तीर्थों का आवाहन करें, आवाहन करके स्नान करें, सूर्य भगवान को जल का अर्घ प्रदान करें, अपने इष्ट देव की पूजा करें। तो जो व्यक्ति माघ मास की पूर्णिमा को स्नान करता है, दान करता है, उसके सभी पाप स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। 21 पीढ़ियां जो है वो तर जाती है। समस्त संसारिक सुखों को भोग कर अंत में विष्णु लोक को प्राप्त होता है, दीर्घायु होता है, आरोग्य प्राप्त होता है, रूप सौंदर्य प्राप्त होता है, सौभाग्यशाली होता है, उत्तम गुणों को प्राप्त करता है, धन धान्य की प्राप्ति होती है। कैसे करें माघ पूर्णिमा पूजन, वो भी मैं आपको बता देता हूं। माघ पूर्णिमा के अवसर पर भगवान सत्यनारायण जी की कथा की जाती है। भगवान विष्णु की पूजा में, भगवान सत्यनारायण की पूजा में केले के पत्ते, फलों, पंचामृत, सुपारी, पान, तिल, मौली, रोली, कुमकुम, दुर्वा का उपयोग किया जाता है। भगवान सत्यनारायण की पूजा के लिए दूध, शहद, केला, गंगाजल, तुलसी पत्ता, मेवा मिलाकर पंचामृत तैयार करें। उसके साथ आटे को भूनकर उसमें चीनी मिलाकर चूरमे का प्रसाद तैयार करें। भगवान सत्यनारायण की कथा करें, पूजन करें, देवी माँ लक्ष्मी, महादेव, ब्रह्मा जी की आरती करें, चरणामृत लेकर सभी को बांट दीजिए। माघ मास को बत्तीसी पूर्णिमा व्रत भी कहते हैं। आज के दिन अन्नदान, वस्त्र दान का विशेष महत्व है। स्नान के पश्चात भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व है। जैसा मैंने कहा कि अन्नदान कीजिए अथवा भूखों को भरपेट भोजन अवश्य करवाइए। ब्राह्मणों को, पुरोहितों को यथासंभव श्रद्धापूर्वक दान दे सकें और उनको आशीर्वाद ले सकें तो इससे बेहतर कुछ नहीं होगा, क्योंकि आज के दिन जो दान किया गया है वो आपको मरने के उपरांत प्राप्त होगा। तो जो आज आप दान करेंगे वो आगे प्राप्त होने वाला है। ये सोचकर आज आप दान कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दान कीजिएगा, अच्छे से अच्छा दान कीजिएगा। भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण को याद करना मत भूलिएगा।
तो दर्शकों, आशा करते हैं कि हमारा कार्यक्रम आज आपको काफी पसंद आया होगा। पंडित जी, हमारे स्टूडियो में आने के लिए और दर्शकों की समस्याओं का समाधान करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आप सभी का आज का दिन मंगलमय हो, शुभ हो। जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय श्री हरि।
तो आप सभी सोमवार से शुक्रवार हमें कॉल कर सकते हैं हमें हमारे स्टूडियो नंबर्स पर और जान सकते हैं अपनी समस्याओं के समाधान। तो दर्शकों, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।